अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त सी डिलीशियस रेसिपी जो बहुत ही आसान है, हर कोई बना सकता है अपने घर में। ये सिर्फ Marie Biscuits और Eggs के साथ हम ऐड करके बनाने वाले हैं। ये एक स्वीट रेसिपी है, आप इसे dessert भी कह सकते हैं। जल्दी से गेस कीजिए और कमेंट कीजिए। अब चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे चौदह Marie Biscuits और तीन अंडे लिए हैं। इसे हम ब्लेंडर में डाल देंगे और आधा कप चीनी डालेंगे। इसके साथ हम डालेंगे एक कप दूध और इसके साथ जाएगा एक टीस्पून vanilla essence. अगर आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। हमारा मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम बनाएंगे caramel. इसके लिए हमें चाहिए आधा कप चीनी और पाव कप पानी। इसे हम मीडियम हीट पर पकाएंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। देखिए कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। जब आपको ये कलर रीच हो जाए तब आप एक दो मिनट इसी तरह से स्टर करते रहें और फ्लेम को बंद कर दें। अगर इसे आप और पकाएंगे तो डार्क हो जाएगा और टेस्ट भी बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा। आप जल्दी से इस एक पैन में इस caramel को डाल दें और इवनली स्प्रेड करें इस तरह से। और ये जो बबल्स दिख रहे हैं इसे हम अगर टैप करेंगे तो वो भी चले जाएंगे। अब हम इसे साइड में रख देंगे एक टेन मिनट्स के लिए जब तक ये सेट ना हो जाए। जब ये सेट हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे हमारा बिस्किट मिक्सचर जो हमने ब्लेंड करके साइड में रखा हुआ था। अब हम इसे स्टीम करेंगे। मैं यहाँ पे स्टीमर ले रही हूँ। आप इस तरह से कोई भी एक स्टैंड रख के उसके ऊपर आप अपना पैन रख सकते हैं। सबसे पहले पानी जो है अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए, उसके बाद हम रखेंगे। मैं ये प्लेट रख रही हूँ जो स्टीमर प्लेट है। इसके ऊपर हम रखेंगे पैन और फिर हम एक प्लेट से इसे कवर कर देंगे। इसके ऊपर हम अब लिड रख के बंद कर देंगे। हम इसे आधे घंटे के लिए पकाएंगे। आप बीच में भी एक बार चेक करें। अगर आपकी नाइफ़ क्लियर आए तो समझ लीजिए कि ये बिल्कुल तैयार है। देखिए हमारी नाइफ़ क्लियर है तो हमारी डिश बिल्कुल तैयार है। इसे हम नाइफ़ की हेल्प से साइड्स को अलग करेंगे इस तरह से।
और फिर एक प्लेट में इस तरह से टर्न कर देंगे। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है, बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार लग रहा है। अब तो आपको समझ ही आ गया होगा कि ये जो है क्या है एक्चुअली। ये एक Biscuit pudding है, Marie Biscuits के साथ मैंने बनाया है, जैसे कि आपने देखा था। ये बहुत ही ज़बरदस्त डिलीशियस, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए कितना परफेक्ट आया है, देखिए कितना यमी लग रहा है ये। अब मैं इसे टेस्ट करके आपको बताऊंगी। बहुत ही सॉफ्ट लग रहा है। हम्म, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका टेस्ट। जो Marie Biscuit का फ्लेवर है वो भी इसमें है और ये जो caramel का है फ्लेवर उसके साथ ये मिक्स होकर बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।